Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश के जिले की 24 ही क्लास रहेगी। 23 क्लास तक हम कवर कर चुके हैं, जिसकी लिंक यहाँ पे आपको आई बटन पे मिल जाएंगी। देखिए आपके लिए एक स्पेशल Playlist भी हमने बना रखी है MP GK के जिले की, और यहाँ पे आपको ये मिल जाएगी, आप जाके चेक कर लीजिएगा। और आज हम बात करेंगे बड़वानी जिले के बारे में। ये जो जिला आता है काफ़ी आईएमपी जिला आता है निमाड़ के अंतर्गत। इससे संबंधित आईएमपी फैक्ट के साथ में हम प्रैक्टिस सेट भी लगाएंगे, जिससे आपके एग्जाम में बनने वाले सारे क्वेश्चन यहाँ से कवर हो जाएंगे। सो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा, आपको यहाँ से जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं पूरे पता चल जाएगा। इसके साथ में आपके लिए क्वेश्चन भी हम लेकर आए हैं। क्वेश्चन आपका है कि बावन गजा जो है किस जिले में आता है, ये आपको क्लिक करना है। तो जल्दी से क्लिक कर सकते हैं आप, आपके लिए ये क्वेश्चन है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके जरूर से हमें बताइएगा कि इसका सही जवाब आपका क्या होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको ये कि चीज़ क्लियर कर देते हैं हम कि जो बड़वानी जो आता है ये आपका इंदौर संभाग का जिला है, आपको याद होना चाहिए। और ये आपका निमाड़ निमाड़ क्षेत्र का भी जिला है, तो ये चीज़ भी आपको याद होनी चाहिए। अब एग्जैक्ट अगर लोकेशन आपको बताएं हम बड़वानी की, तो बड़वानी जो स्थित है ये यहाँ पर आपका स्थित है बड़वानी। ये वाला जो जिला है बड़वानी है, इसके साथ में ये इंदौर है आपका, ये धार है, इधर आपका खरगोन हो जाएगा, खंडवा, और ये आपका बुरहानपुर है। वहीं ये बड़वानी हो जाएगा, अलीराजपुर हो जाएगा और ये झाबुआ हो जाएगा। देखिए झाबुआ अलीराजपुर की जो सीमा लगती है गुजरात से लगती है, आप सबको याद होना चाहिए। और इधर जो आपका बुरहानपुर ये जो है इसका थोड़ा सा एरिया जो है महाराष्ट्र से लगता है। तो ये चीज़ें भी आपको याद होना चाहिए, कई बार आपके एग्जाम में पूछ ली जाती है। क्लियर चीज़ें, आपको एग्जैक्ट लोकेशन याद हो गई है। I hope का आप सभी को पता होगा इसके बारे में। बड़वानी जो है यहाँ पर स्थित है। अब इसके बारे में हम one by one fact cover कर लेते हैं जो आपको I hope की पता नहीं होंगे। और बहुत सारे इसमें से ऐसे भी फैक्ट होंगे जो आपको पता होंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी फैक्ट होंगे जो आपको नहीं पता होंगे। तो आपको क्या याद करना है, जो नहीं पता है वही आपको याद करना है, और जो आपको पता है उनको आपको रिवाइज करना है। सो इस वीडियो को आप अंत तक पूरा जरूर से देख लीजिएगा। देखिए अब हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको बताएंगे बड़वानी भारत के मध्य प्रदेश राज्य के बड़वानी जिले का मुख्यालय और नगरपालिका यहाँ पर है, आपको याद है। और यहाँ नर्मदा जो नदी है इसके दक्षिण पर स्थित पहले है, और पहले ये जो बड़वानी है रियासत या राजधानी थी, तो ये आप याद होगा आपको। नर्मदा नदी के दक्षिण पर स्थित है आपका ये बड़वानी शहर, और पहले जो बड़वानी है रियासत राजधानी था। क्लियर चीजें। और यहाँ जाने के लिए केवल सड़क मार्ग से ही जाया जा सकता है। यहाँ बावन गजा नामक एक जैन तीर्थ स्थल भी है। और ये जो क्वेश्चन है कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि बावन गजा जो है किस धर्म, या फिर आपसे पूछ ली जाए जैन तीर्थ स्थल है या फिर बौद्ध तीर्थ स्थल है, कौन सा तीर्थ स्थल ये है, तो ऐसे भी आपसे पूछ लिया जाता है। और ऐसे भी आपसे पूछा जाए कि बावन गजा जो है ये किस जिले में स्थित है या फिर कहाँ पर स्थित है। तो आपको सभी क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और सभी आपको यहाँ पर प्रैक्टिस सेट भी लगाएंगे, यानी प्रैक्टिस भी हम करेंगे।
आगे फैक्ट के बारे में कवर करें तो देखिए Barwani जो जिला है भारत के मध्य प्रदेश राज्य का एक जिला है, जिसका जो मुख्यालय है Barwani है, जो कि हम कवर कर चुके हैं। और इस जिले का जो क्षेत्रफल है पाँच हज़ार चार सौ सत्ताईस किलोमीटर वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। इसके साथ में यहाँ की जनसंख्या तेरह लाख पिचासी हज़ार आठ सौ इक्यासी, जो कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार यहाँ पे मेंशन की गई है। और ये जो जिला है मध्य प्रदेश के दक्षिण पश्चिम में स्थित है, आपको बता दिया गया दक्षिण और पश्चिम में स्थित है, जो गुजरात और महाराष्ट्र दोनों राज्यों से सीमा साझा करता है अपनी। इसके साथ में नर्मदा नदी इसकी उत्तरी सीमा बनाती है और इस सेंधवा इसका जो है प्रसिद्ध नगर है। सेंधवा के बारे में काफ़ी आईएमपी चीज़ें हम आपको बता देते हैं। देखिए अभी हम कवर कर देते हैं, सेंधवा जो है महाराष्ट्र की सीमा पर उपस्थित है, आपको याद होना चाहिए। और यहाँ पर कपास की मंडी, किस चीज़ की? कपास की मंडी है। और यहाँ पर सर्वाधिक परिवहन राजस्व अर्जित करने वाला जो है कि कांटा स्थित है। तो ये आप याद होना चाहिए आपको, सर्वाधिक परिवहन जो है राजस्व अर्जित करने वाला यहाँ पर कांटा है, तो ये आप याद रखिएगा। सेंधवा इसलिए ही प्रसिद्ध है, सबसे ज़्यादा यहाँ से पूछी जाती है कपास की मंडी के लिए इसको जाना जाता है। क्लियर चीज़ें। आगे बात करेंगे, कपास के लिए प्रसिद्ध है, यह एक तहसील भी है, जिले का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर है और यहाँ के किले ऐतिहासिक महत्व है। तो ये चीज़ें भी आपको मिल गई है और एक्स्ट्रा फैक्ट भी हम कवर करते चलेंगे। इसके साथ Barwani नगर से आठ किलोमीटर दूर सतपुड़ा की पहाड़ी में भगवान ऋषभ देव की चौरासी मीटर की एक पत्थर से निर्मित प्रतिभा पहाड़ जो है, प्रतिमा पहाड़ से निकलती है। तो ये आप याद होना चाहिए, ये कहाँ पर? Barwani से आठ किलोमीटर दूर और यहाँ पर पहाड़ियों में ये होती है और भगवान ऋषभ देव की ये है चौरासी फीट की एक जो है पत्थर से निर्मित प्रतिमा पहाड़ों से निकलती है, ये आप याद देख सकते हैं थोड़ा सा। इसके साथ में जो बावन गजे से के नाम से ही प्रसिद्ध है, तो ये भी आप याद रख लीजिएगा, बावन गजे के नाम से प्रसिद्ध है। और यहाँ शहीद भीमा नायक का गांव धाबा बावड़ी पास ही है। तो देखिए भीमा जो थे शहीद नायक, शहीद थे भीमा नायक, इनका जो गांव है वो यहीं पर है Barwani जिले के अंतर्गत, जिसका नाम है धाबा बावड़ी। क्लियर है। अब Barwani की तहसीलें भी हैं, कितनी तहसीलें? नौ तहसीलें इसमें है Barwani में। कौन कौन सी? पहली Barwani, दूसरी ठीकरी हो जाएगी, तीसरी वरला, सेंधवा, इसके साथ में राजपुर, अंजड़, पान सेमल, निवाली और पार्टी। तो ये नौ तहसीलें इसके अंतर्गत आती है Barwani के अंतर्गत। अब इसमें हम थोड़ी सी और चीज़ें अगर आपको बताएं तो देखिए ये जो बड़वानी जिला है इसकी स्थापना 25 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुई थी, आपको याद होना चाहिए। ये फैक्ट कई बार आपके एग्जाम में आ चुका है। और ये जो है पूर्व में खरगोन यानी पश्चिमी निमाड़ का जिला एक भाग था। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो चुका है कि जो Barwani है पहले खरगोन जिले का एक भाग हुआ करता था, जिसको बाद में 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे को नया जिला बनाया गया था। अब बड़वानी जिला मध्य प्रदेश के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। नर्मदा नदी इसकी उत्तरी सीमा बनाती है और जिले के दक्षिण में सतपुड़ा एवं उत्तर में विंध्याचल पर्वत श्रेणी भी है। तो ये भी आपके फैक्ट निकल कर आ सकते हैं। देखिए Barwani नाम जो है इसकी उत्पत्ति बड़ यानी बरगद के वन से हुई है, जिनसे शहर पुराने समय में घिरा हुआ था। या वानी वानी शब्द बगीचे के लिए प्रयोग किया जाता है और इसलिए शहर का जो है Barwani नाम जो है जाना जाने लगा है। तो देखिए Barwani यानी बरगद और वानी यानी शब्द यानी बगीचे से घिरा हुआ ऐसा प्रतीत होता है, इसलिए Barwani यानी Barwani यानी बड़ से घिरा हुआ बगीचा आप बोल सकते हैं, तो Barwani इसलिए इसका नाम जो है प्रसिद्ध हुआ है। आप थोड़ी सी ये फैक्ट आप याद रखेंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए ये जो शहर है Barwani उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले Barwani राज्य की राजधानी था और यह छोटा सा राज्य अपनी चट्टानी इलाकों और कम उत्पाद भूमि के कारण अंग्रेज, मुगलों और मराठों के शासन से बचा रहा है। शहर Barwani पूर्व में बड़नगर और सिद्धनगर के नाम से भी जाना जाता था। तो इसको देखिए पूर्व में किस किस नाम से जाना जाता था, पहले इसको बड़नगर और सिद्धनगर के नाम से भी जाना जाता था। Barwani जो है जैन तीर्थ स्थल यात्रा केंद्र चूलगिरी यहाँ पर है और बावन गजा के लिए भी ये मशहूर है। तो आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। और इसके साथ में आपको Barwani से रिलेटेड दो चार और फैक्ट हम आपको बता देते हैं जो आपके एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं। देखिए पूर्व में जो Barwani है ये रियासत राजधानी थी, आपको याद होना चाहिए। इसका नाम जो है बड़नगर और सिद्धनगर के नाम से भी इसको जाना जाता है। 25 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को जिला बनाया गया। पश्चिमी निमाड़ यानी खरगोन का हिस्सा था पहले, आपको याद होना चाहिए। और जिला मुख्यालय भी है आपका। इसके साथ में पहले Barwani रियासती राणा वंश जो थे उनका शासन यहाँ पर हुआ करता था। इसके साथ में दो श्रृंखलाओं से घिरा है ये आपका, विंध्याचल और सतपुड़ा दोनों श्रृंखला यहाँ पर, पर्वत श्रृंखला यहाँ पर है। जी क्लियर है चीज़ें? I hope की इतनी सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। अब देखिए ऐसी चीज़ें हम आपको बताएंगे जो आपको I hope की याद पहले से नहीं होगी। क्लियर है? देखिए जलवायु परिवर्तन में सर्वाधिक प्रभावित मध्य प्रदेश का जिला ये है, यानी जलवायु परिवर्तन से प्रभावित है सबसे ज़्यादा जिला ये यही है मध्य प्रदेश का। और परमाणु ऊर्जा आयोग के जो अध्यक्ष रहे हैं अनिल काकोडकर, उनका जन्म स्थल यहीं पर है Barwani में। क्लियर है? ये दो चीज़ें आपको पता चल चुकी है। Barwani जैन तीर्थ स्थल चूलगिरी बावन गजा जो है ये प्रसिद्ध है, ये तो आप सभी को बताइए। और यहाँ पर पहाड़ी जो है इस पर पंद्रहवीं शताब्दी में ग्यारह जो है मंदिर स्थित है पंद्रहवीं शताब्दी के, साथ ही सबसे ऊंची भगवान आदिनाथ की प्रतिमा भी यहाँ पर स्थित है। इसके साथ में जैन संत थे जो कि उनका नाम है कुंभकर्ण और इंद्रजीत, जैन संत थे ये, और इनका जो है इस स्थान पर निर्वाण उन्होंने प्राप्त किया था। इसके साथ में चावल जो है अनुसंधान केंद्र यहीं पर है आपका, और विगत चार वर्षों में एक दिन का सर्वाधिक तापमान भी यहीं अंकित किया गया है। ये चीज़ें आपको जान लेना बहुत ही ज़रूरी है, काफ़ी आईएमपी आपके लिए है, इसलिए इनको जरूर से नोट डाउन आप कर लीजिएगा। आपको कोई दिक्कत हो रही है तो वीडियो पॉज करिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, काफ़ी आईएमपी चीज़ें हम आपको बता दी हैं। देखिए यहाँ पर कुछ अनुसंधान केंद्र भी है, जैसे और चावल अनुसंधान केंद्र, इसको आप याद रखिएगा। सर्वाधिक लाल मिर्च का जो उत्पादन होता है वो कहाँ पर होता है, वो Barwani में ही होता है। इसके साथ में सर्वाधिक व्यस्त परिवहन चेक पोस्ट यहाँ पर है सेंधवा में, और सर्वाधिक राजस्व परिवहन चेक पोस्ट जो है सेंधवा में ही है। दोनों चीज़ें आप याद रखिएगा, कई बार आपके एग्जाम में पूछ ली गई है, इसलिए आपको बता रहे हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं थोड़े से और।
देखिए, Barwani का एक ऐतिहासिक प्रतीक है जो तीर गोला के नाम से जाना जाता है, ये आप याद रखिएगा। और ये खंडवा बड़ौदा मार्ग पर सागर विलास पैलेस के सामने स्थित है और राजा रणजीत सिंह के दिवंगत बेटे की याद में बनवाया गया था। तो खंडवा और बड़ौदा मार्ग पर सागर विलास पैलेस अगर आपसे पूछा जाए तो ये कहाँ पर है? सागर में नहीं है, Barwani में ही है। क्लियर चीज़ है, कहाँ पर है? Barwani में है, खंडवा और बड़ौदा रोड मार्ग पर। और इसमें आप 110% कंफ्यूज होंगे, सागर विलास पैलेस, जब आप सागर ही इसका सही जवाब लगाएंगे, बट आपका जो Barwani सही जवाब होगा। आज़ादी के पहले Barwani शहर जो है निमाड़ के पेरिस के रूप में जाना जाता है। देखिए, इसको निमाड़ के पेरिस के रूप में भी जाना जाता है और तीसरा सुनहरा जिला के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो तीसरा सुनहरा जिला पूछा जाए तो Barwani रहेगा और निमाड़ का पेरिस भी अगर आपसे पूछ लिया जाए तो वो Barwani ही रहेगा। और यहाँ पर एक ही नदी बहती है, वो नर्मदा नदी, आप ये याद रखिएगा। और यहाँ से तीन राष्ट्रीय राजमार्ग निकलते हैं, N H three, N H seven fifty two G और N H three forty seven B. ये जो है राजमार्ग यहाँ से गुजरते हैं। इसके साथ में उच्च शिक्षा के लिए यहाँ पर शहीद भीमा नायक शासकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय भी स्थित है। ये चीज़ें आप याद रखिएगा। अब देखिए, यहाँ पर इस जिले के दक्षिण में महाराष्ट्र राज्य स्थित है, वहीं पश्चिम में गुजरात राज्य स्थित है। और यहाँ पर अगर बात की जाए पूर्व में जिला खरगोन है और उत्तर में जिला धार है। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई होगी। जिला पश्चिम में उच्चतम बिंदु के साथ आकार में त्रिकोणी है और यहाँ पर शेर Barwani जो है नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। Barwani जिले में भिलट देव का मंदिर भी है। यहाँ नाग पंचमी को हर वर्ष मेला लगता है और प्रत्येक वर्ष यहाँ लोग भारी मात्रा में मेले में आज जो कि शामिल होते हैं। तो ये आप याद रखिएगा, नाग पंचमी को मेला लगता है, जो कि इतना आईएमपी नहीं है क्योंकि कोई खास इतना मेला ये नहीं है, बट थोड़ी सी चीज़ें आप देख लीजिएगा। अगर फैक्ट भी आपके एग्जाम में आ जाए तो आप इनको सही कर लीजिएगा। देखिए, अब आईएमपी चीज़ें और आपको बता देते हैं। Barwani को उन्नीस सौ अट्ठानवे में जिला बनाया गया था। राज्य का चावल अनुसंधान केंद्र यहीं पर है Barwani में। Barwani को निमाड़ का पेरिस कहा जाता है। Barwani बावन गज में आदिनाथ जैन मूर्तियां हैं। इसके साथ में सेंधवा यहाँ का एक प्रमुख शहर है जहाँ कॉटन जिनिंग फैक्ट्रियाँ है। अब सभी फैक्ट आपके क्लियर हो चुके हैं। अब हम प्रैक्टिस सेट यहाँ पर लगाएंगे। अब देखिए, प्रैक्टिस सेट लगाने से पहले थोड़ी सी और चीज़ें आपको दे देते हैं ताकि आपके जितने भी क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाए पूरे सही हो जाए। क्लियर है? अब इन फैक्ट को आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए, यहाँ पर एक स्थान है तीर गोला। ये किस लिए प्रसिद्ध है? ये जो है सिख राजा रंजीत जो थे इनके पुत्र की स्मृति निर्मित है यहाँ पर, और तीर गोला जो स्थान है यहाँ पर है, तो इसलिए आप इसको याद रखिएगा। अगला फैक्ट अगर हम देखें थोड़ा सा और, तो देखिए सेंधवा आपको बता चुके हैं, बट एक बार और बता देते हैं क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा आपका जो है प्रैक्टिस सेट में। सेंधवा जो है महाराष्ट्र की सीमा पर उपस्थित है। प्रसिद्ध कपास मंडी यहाँ पर है। इसके साथ में सर्वाधिक परिवहन राजस्व अर्जित करने वाला कांटा भी यहीं पर है। तो इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई सेंधवा के बारे में। आगे बात करेंगे हम भंवरगढ़ के बारे में। भंवरगढ़ में क्या है? भंवरगढ़ में आपका पुराना जो नाम है भंवरगढ़ का, इसका जो पुराना नाम है वो बोरगढ़ है। और यहाँ पर प्रसिद्ध काल जो है प्रसिद्ध कालीन किला यहाँ पर है। कौन सा किला है? प्रसिद्ध प्राचीन कालीन किला यहाँ पर है भंवरगढ़ में। तो ये चीज़ भी आपको I hope की क्लियर हो गई होगी। इसके साथ में एक बीजासन स्थान भी है, बीजासन।
बीजासन के नाम से इसको जाना जाता है। और ये कहाँ पर है? ये Barwani में है, जहाँ पर बीजासन माता का प्रसिद्ध जो है मंदिर यहाँ पर स्थित है। तो ये सारी चीज़ें आप आपको क्लियर हो चुकी है और यहाँ से कोई भी फैक्ट आपको बाहर नहीं जाएगा, इस वीडियो को आपने पूरा देख लिया है तो। अब देखिए हम फटाफट प्रैक्टिस सेट भी आपको लगा लेते हैं, जानते देखते कौन कौन से क्वेश्चन आप सही कर पाते हैं, कौन से गलत आपसे होते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है वो है Barwani को कब जिला जो है अलग जिला बनाया गया था। मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है और ये तो 110% आपकी एग्जाम में पूछा जा चुका है और आप सभी को याद भी होना चाहिए। इसका सही जवाब होगा 1998, यानी आपका जो इसको कब 25 मई 25 मई को आपको बनाया गया है इसको नया जिला उन्नीस सौ अट्ठानवे को। और इसको किससे अलग करके बनाया गया है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताएं, यानी किस जिले से इसको अलग करके नया जिला बनाया गया है। अगला क्वेश्चन आता है राज्य का कौन सा अनुसंधान केंद्र Barwani में है। मोस्ट टाइम भी क्वेश्चन है, कई बार ये अनुसंधान केंद्र वाले जो क्वेश्चन है हर बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका चावल। राज्य का जो चावल अनुसंधान केंद्र है वो आपका Barwani में ही, Barwani इसका सही जवाब होगा, यानी चावल। क्लियर चीजें। आगे बढ़ते हैं अगले फैक्ट की ओर। अगला क्वेश्चन है Barwani को रिक्त स्थान कहा जाता है। देखिए आप सभी को ये क्लियर कर चुके हैं हम, इसको निमाड़ का पैलेस कहा जाता है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि तीसरा सुनहरा जिला किसे बोला जाता है तो ये भी आपका Barwani को ही बोला जाता है। नोट डाउन कर लीजिएगा, फैक्ट मोस्ट टाइम भी है, आपके एग्जाम में पक्का पूछे जाएंगे, इसलिए आपको बार बार बता रहे हैं। अगला फैक्ट आता है Barwani जो है बावन गजा में आदिनाथ जैन की, जैन जो है इनकी कितनी फीट ऊंची मूर्तियां हैं, यानी जैन जो जैन अगर मान लीजिए आप तो यहाँ पर Barwani बावन गजे में आदिनाथ जो थे इनकी कितनी फीट ऊंची मूर्तियां हैं, ये आपको याद रखना चाहिए सभी को। और इसका जो सही जवाब है कि हम नहीं आप बताएंगे आपको, इसका सही जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, तो जल्दी से कमेंट करिएगा क्या सही जवाब इसका होगा। इसके साथ में अगला क्वेश्चन आता है सेंधवा। सेंधवा जो कि हम आपको क्लियर कर चुके हैं, यहाँ पर एक प्रमुख शहर है जिस ये जो है सेंधवा एक प्रमुख शहर है और यहाँ कितनी किसकी जो है फैक्ट्रियाँ स्थित हैं। तो देखिए ये फैक्ट हमने आपको नहीं बताया है कि यहाँ पर किसकी फैक्ट्रियाँ स्थित है, इसलिए आपको बता देते हैं यहाँ पर कॉटन जिनिंग की फैक्ट्रियाँ स्थित हैं। किसकी? कॉटन जिनिंग की फैक्ट्री यहाँ पर स्थित है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है ये सही जवाब इसका हो जाएगा। तो देखिए टॉप फाइव क्वेश्चन लिए थे, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा कि कितने क्वेश्चन यहाँ से आपका सही हो पाए हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको डेली ही ऐसे वीडियो मिलते रहते हैं। अगर आप और भी वीडियो चाहते हैं तो Playlist जाके जरूर से चेक कर लीजिएगा, क्योंकि Playlist में बहुत सारे वीडियो आपको और मिलेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।